ओम शांति ओम शांति अज आठ जन्वरी दोहसार तेइस दिन रवी वार की अव्यक्त मुर्ली हाईए अब जुनते हैं मीठे बाप दादा के मधूर महावाक्यों को निश्य बुद्धी भव अमर भव आज बाप दादा सर्व अतीस नहीं आदीसे यग्य की स्थापना के सहयोगी अनेक प्रकार के आए हुए भिन भिन समस्याओं के पेपर में निश्य बुद्धी विजई बन पार करने वाली आदीस नहीं सहयोगी अटल अचल आत्माओं से मिलन मनाने आए हैं निश्य की सबजेक्ट में पास हो चलने वाले बच्चों के पास आए हैं यह निश्य चाहे इस पुरानी जीवन में चाहे अगले जीवन में भी सदा विजई का अनुभव कराती रहेगी निश्य का अमर भव का वरदान सदा साथ रहे विशेश आज जो बहुत काल की अनुभवी बुजूर्ग आत्माए हैं उनों के याद और स्नेह के बंधन में बंध कर बाप आए हैं निश्य की मुबारक एक तरफ यग्य अर्थात पांडवों के किले की जो नीव अर्थात फाउंडेशन आत्माए हैं वह भी सभी सामने हैं और दूसरे तरफ आप अनुभवी आदी आत्माएं इस पांडवों के किले की दिवार की पहली इंटे हो फांडेशन भी सामने हैं और आदी इंटें जिनके आधार पर यह किला मजबूत बन विश्व की छत्रचाया बना वह भी सामने हैं तो जैसे बाप ने बच्चों के स्नेह में जी हजूर हाजिर करके दिखाया ऐसे ही सदा बाप दादा और निमित आत्माओं की श्रीमत वा डाइरेक्शन को सदा जी हाजिर करते रहना कभी भी व्यर्थ मन मत वा परमत नहीं मिलाना हाजिर हजूर को जान श्रीमत पर उड़ते चलो समझा अच्छा मदुबन निवासियों को सेवा की मुबारक देते हुए बाप दादा बोले अच्छा विशेश मदुबन निवासियों को बहुत बहुत मुबारक हो सारा सीजन अपनी मधूरता और अथक सेवा से सर्व की सेवा के निमित बने तो सबसे पहले सारी सीजन में निमित सेवाधारी विशेश मदुबन निवासियों को बहुत बहुत मुबारक मदुबन है ही मदू अर्थात मधूरता तो मधूरता सर्व को बाप के सनेह मेलाती है इसलिए चाहे हौल में हो चाहे चले गए हो लेकिन सभी को विशेश एक एक डिपार्टमेंट को बाप दादा विशेश मुबारक सेवा की दे रहे हैं और सदा अथक भव मधूर भव के वरदानों से बढ़ते उड़ते चलो अव्यक्त बाप दादा की पर्सनल मुलाकात अलबेलापन कमजोरिला प्रता है इसलिए अलर्ट रहो सभी संगम युगी श्रेश्ट आतमाए हो न संगम युग की विशेश्टा क्या है जो किसी भी युग में नहीं है संगम युग की विशेश्टा है कि एक तो पर्त्यक्ष फल मिलता है और एक का पदम गुणा प्राप्ति का अनुभव इसी जन्म में ही होता है पर्त्यक्ष फल मिलता है न अगर एक सेकेंड भी हिम्मत रखते हो तो मदद कितने समय तक मिलती रहती है किसी एक की भी सेवा करते हो तो खुशी कितनी मिलती है तो एक की पदम गुणा प्राप्ति अर्थात प्रत्यक्ष फल इस संगम पर मिलता है तो ताजा फ्रूट खाना अच्छा लगता है न तो आप सभी प्रत्यक्ष फल अर्थात ताजा फल खाने वाले हो इसलिए शक्ति शालि हो कमजोर तो नहीं है न सब पावर्फुल है कमजोरी को आने नहीं देना जब तंदुरुस्त होते है तब कमजोरी सुवतक खत्म हो जाती है सर्वशक्तिवान बाप द्वारा सदाशक्ती मिलती रहती है तो कमजोर कैसे होंगे कमजोरी आ सकती है कभी गलती से आ जाती है जब कुम्बकरण की नीद में अलबेले होकर सोजाते है तब आ सकती है नहीं तो नहीं आ सकती है आप तो अलट हो न अलबेले हो क्या सभी अलट है सदा अलट है संगम युग में बाप मिला सब कुछ मिला तो अलर्ट ही रहेंगे न जिसको बहुत प्राप्तियां होती रहती है वो कितना अलर्ट रहते है रिवाजी बिजनेसमेन को बिजनेस में प्राप्तियां होती रहती है तो अलबेला होगा या अलर्ट होगा तो आपको एक सेकिंड में कितना मिलता है तो अलबेले कैसे होंगे बाप ने सर्वशक्तियां दे दी जब सर्वशक्तियां साथ है तो अलबेला पन नहीं आ सकता है सदा हुश्यार सदा खबरदार रहो UK को तो बाप दादा कहते ही है ओके तो जो ओके अर्थात बिलकुल ठीक होगा वे जब अलर्ट होगा तब तो ओके होगा न फाउंडेशन पावर्फुल है इसलिए जो भी टाल टालिया निकली है वे भी शक्तिशाली है विशेश बाप दादा ने ब्रह्मा बाप ने अपने दिल से लंडन का पहला फाउंडेशन डाला है ब्रह्मा बाप का विशेश लाडला है तो आप परत्यक्ष फल के सदा अधिकारी आत्माए हो कर्म करने के पहले फल तैयार है ही ऐसे ही लगता है न? या मैनत लगती है नाचते गाते फल खाते रहते हो वैसे भी डबल विदेशियों को फल अच्छा लगता है न? बाप दादा भी UK अर्थात सदा ओके रहने वाले बच्चों को देख हर्शित होते हैं अपना यह टाइटल सदा याद रखना ओके यह कितना बढ़िया टाइटल है सभी सदा ओके रहने वाले और औरों को भी अपने चहरे से वानी से वरती से ओके बनाने वाले यही सेवा करनी है न? अच्छा है सेवा का शोक भी अच्छा है जो भी जहां से भी आए हो लेकिन सभी तिव्र पुर्शार्ति और उड़ती कला वाले हो सबसे ज्यादा खुश कोन रहता है नशे से कहो मैं सिवाई खुशी के और है ही क्या खुशी ब्रहमन जीवन की खुराक है खुराक के बिना कैसे चलेंगे चल रहे हो, तो खुराक है, तभी तो चल रहे हो न, स्थान भी बढ़ रही है, देखो, पहले तीन पैर प्रत्वी लेना, बड़ी बात लगती थी, और अभी क्या लगता है, सहज लगता है न, तो लंडन ने कमाल की है न, अभी पचास एकड जमीन मिली है, हिम्मत दिलाने व वाले भी अच्छे हैं, देखो, आप सब की उंगली नहीं होती, तो कैसे होता, तो सब ही यूके वाले लक्की है, और उंगली देने में बहादुर है, अपनी सर्व जिम्मेवारियां बाप को देकर बेफिक्र बादिशाह बनो, सदा अपने को बेफिक्र करते हो, यह थोड़ा थोड़ा फिक्र है, क्योंकि जब बापने आपकी जिम्मेवारी ले ली, तो जिम्मेवारी का फिक्र है क्यों, अभी सिर्फ रिस्पोंसिबिलेटी है, बाप के साथ साथ चलते रहने की, वे भी बाप के साथ साथ है, अकेले नहीं, तो क्या फिक्र है कल क्या होगा ये फिक्र है जॉब का फिक्र है दुनिया में क्या होगा ये फिक्र है क्योंकि जानते हो कि हमारे लिए जो भी होगा अच्छा होगा निश्चय है ना पक्का निश्चय है या हिलता है कभी जहां निश्चय पक्का है वहां निश्चय के साथ विजय भी निश्चित है ये भी निश्चय है ना कि विजय हुई पड़ी है या कभी सोचते हो कि पता नहीं होगी या नहीं क्योंकि कल्प कल्प की विजय ही है और सदा रहेंगे ये अपना यादगार कल्प पहले वाला अभी फिर से देख रहे हो, इतना निश्चे है ना, कि कल्प कल्प के विजई है, इतना निश्चे है, कल्प पहले भी आप ही थे या दूसरे थे, तो सदा यही याद रखना कि हम निश्चे बुद्धी विजई रत्न है, ऐसे रत्न हो जिन रत्नों को बाप दादा भी याद करते हैं, ये खुशी है ना, बहुत मोज में रहते हो न, इस अलोकिक दिव्य श्रेष्ट जन्म की और अपने मधुबन घर में पहुचने की मुब कोई अलग न कर सके, सभी अपने को सदा बाप और आप कमबाइंड हैं, ऐसा अनुभव करते हो, जो कमबाइंड होता है, उसे कभी भी कोई भी अलग नहीं कर सकता, आप अनेक बार कमबाइंड रहे हो, अभी भी रहे हो, आगे भी सदा रहेंगे, ये पक्का है, तो इतना पक्का कंबाइंड रहना तो सदेव स्मरती रखो की कंबाइंड थे कंबाइंड हैं और कंबाइंड रहेंगे कोई की ताकत नहीं जो अनेक बार के कंबाइंड स्वरूप को अलग कर सके तो प्यार की निशानी क्या होती है कंबाइंड रहना क्योंकि शरीर से तो मजबूरी मे भी कहां कहां अलग रहना पड़ता है, प्यार भी हो लेकिन मजबूरी से कहां अलग रहना भी पड़ता है, लेकिन यहां तो शरीर की बात ही नहीं, एक सेकंड में कहां से कहां पहुच सकते हो, आत्मा और परमत्मा का साथ है, परमत्मा तो कहां भी साथ निबाता है, और हर ए एक से कम्बाइंड रूप से प्रीत की रीती निभाने वाले हैं। हर एक क्या कहेंगे मेरा बाबा है या कहेंगे तेरा बाबा है हर एक कहेगा मेरा बाबा है तो मेरा क्यों कहते हो अधिकार है तब ही तो कहते हो प्यार भी है और अधिकार भी है जहां प्यार होता है वहां अधिकार भी होता है अधिकार का नशा है न कितना बड़ा अधिकार म में भी नहीं मिलेगा किसी जन्म में परमात्माधिकार नहीं मिलता प्राप्ति यहां है प्रालब्द सत्यूग में है लेकिन प्राप्ति का समय अभी है तो जिस समय प्राप्ति होती है उस समय कितनी खुशी होती है प्राप्त हो गया फिर तो कॉमन बात हो जाती है लेकिन देने वाला भी बेहद का है तो दाता भी बेहद का है और मिलता भी बेहद का है तो मालिक किसके हो हद के या बेहद के तीनों लोक अपने बना दिये मूल वतन सूक्ष्म वतन हमारा घर है और स्थूल वतन में तो हमारा राज्य आने वाला ही है तीनों लोकों के अधिकारी बन कोई अप्राप्ती है, तो क्या गीत गाते हो, पाना था वह पालिया, अभी कुछ पाने को नहीं रहा, तो ये गीत गाते हो, या कोई अप्राप्ती है, पैसा चाहिए, मकान चाहिए, नेता की कुरसी चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि कुरसी होगी, तो भी एक जन्म का भी भरोसा नहीं और आपको कितनी गैरेंटी 21 जन्म की गैरेंटी है गैरेंटी कार्ड माया तो चोरी नहीं कर लेती है जैसे यहां पासपूर्ट खो लेते हैं तो कितनी मुश्किल हो जाती है तो गैरेंटी कार्ड माया तो नहीं ले लेती है छुपा छुपी करती है फिर आप क्या करते हो लेकिन ऐसे शक्तिशाली बनो जो माया की हिम्मत नहीं हर कर्म त्रिकाल दर्शी बन करो सभी अपने को तक्त नशीन आतमाया नुभव करते हो अभी तख्त मिला है या भविश्य में मिलना है क्या कहेंगे सभी तख्त पर बैठेंगे दिल तख्त बहुत बड़ा है दिल तख्त तो बड़ा है लेकिन सत्युग के तख्त पर एक समय में कितने बैठेंगे तख्त पर भले कोई बैठे, लेकिन तख्त अधिकारी रोयल फैमिली में तो आएंगे ना, तख्त पर इकठे तो नहीं बैठ सकेंगे, इस समय सभी तख्त नशीन है, इसलिए इस जर्म का महत्व है, जितने चाहें, जो चाहें दिल तख्त नशीन बन सकते हैं, इस समय और कौन सा है, अकाल तख्त, आप अविनाशी आत्मा का तख्त ये ब्रुकुटी है, तो ब्रुकुटी के तख्त नशीन भी हो, और दिल तख्त नशीन भी हो, डबल तख्त है न, नशा है कि मैं आत्मा ब्रुकुटी के अकाल तख्त नशीन हूँ, तख्त नशीन आत्मा का पर राज्य है, इसलिए स्वराज अधिकारी है, स्वराज अधिकारी हूं, यह स्मृती सहज ही बाप द्वारा सर्व प्राप्ति का अनुबव कराएगी, तो तीनों ही तखत की नौलेज है, नौलेज़ फूल हो न, पावर्फुल भी हो, या सिर्फ नौलेज़ फूल हो, जि पावर्फुल दोनों ही साथ साथ तो तीनों तख्त की स्मृती सदार रहे ज्यान में तीन का महत्व है तरिकाल दर्शी भी बनते हैं तीनों काल को जानते हैं या सिर्फ वर्तमान को जानते हो कोई भी कर्म करते हो तो तरिकाल दर्शी बनकर कर्म करते हो या सिर्फ एक दर्श या त्रिकाल दर्शी तो कल क्या होने वाला है वह जानते हो कहो हम जानते हैं कि कल जो होगा वह बहुत अच्छा होगा ये तो जानते हो ना तो त्रिकाल दर्शी हुए ना जो हो गया वो भी अच्छा जो हो रहा है वह और अच्छा और जो होने वाला है वह और बहुत अच्छे है ना कि अच्छे से अच्छा होना है बुरा नहीं हो सकता क्यों अच्छे से अच्छा बाप मिला अच्छे से अच्छे आप बने अच्छे से अच्छे कर्म कर रहे हो तो सब अच्छा है ना कि थोड़ा बुरा थोड़ा अच्छा है जब मालूम पड़ गया कि मैं श्रेष्ट आत्मा हूँ तो श्रेष्ट आत्मा का संकल्प, बोल, कर्म अच्छा होगा ना। तो यह सदा समरती रखो कि कल्यान कारी बाप मिला तो सदा कल्यान करने वाला है। उसका कल्यान हो ही नहीं सकता। इसलिए निश्चे रखो कि हर समय, हर कार्य, हर संकल्प कल्यान क संगम युग को भी नाम देते हैं कल्यानकारी युग तो कल्यान नहीं हो सकता तो क्या याद रखेंगे जो हो रहा है वे अच्छा और जो होने वाला है वे बहुत बहुत अच्छा तो यह समरती सदा आगे बढ़ाती रहेगी अच्छा, सभी कोने कोने में बाप का जंडा लहरा रहे हो सभी बहुत हिम्मत और तिवर पुर्शार्थ से आगे बढ़ रहे हो और सदा बढ़ते रहेंगे फ्यूचर दिखाई देता है न कोई भी पूछे आपका भाविश्य क्या है तो बोलो हमको पता है बहुत अच्छा है अच्छा वर्दान अपने मस्तक पर श्रेष्ट भागय की लकीर देखते हुए सर्व चिन्ताओं से मुक्त बेफिक्र बादिशाह भव अब बाप दादा के वर्दान को विस्तार में समझे बेफिक्र रहने की बादिशाही सब बादिशाहियों से स्रेष्ट है अगर कोई ताज पहन कर तख्ट पर बैठ जाए और फिक्र करता रहे तो यह तख्ट हुआ यह चिन्ता भाग्य विधाता भगवान ने आपके मस्तक पर श्रेष्ट भाग्य की लकीर खीच दी है बेफिक्र बादिशाह हो गए तो सदा अपने मस्तक पर श्रेष्ट भाग्य की लकीर देखते रहो वह मेरा श्रेष्ट इश्वरिय भाग्य इसी फखूर में रहो तो सब फिक्रातें चिन्ताएं स्माप्त हो जाएंगी स्लोगन एक आग्रता की शक्ती द्वारा रूहों का आवाहन कर रुहानी सेवा करना ही सच्ची सेवा है एक आग्रता की शक्ती द्वारा रूहों का आवाहन कर रुहानी सेवा करना ही सच्ची सेवा है ओम शंती